नमश्ukार दोस्तों आपका स्वागत ईक नैंए वीडियो में मैं हुँ आपकी दूर्शिक्ती उपता और आज के वीडियो में हम लोग हम दर्द की सौफी टॉनिक के बारे में बात करने वाणी हम दर्द की सौफी टॉनिक एक हरबल दबा है जिसे खून साफ करने वाली दवा के नाम से भी जाना जाता है और काफी पुराने समय से साफी टॉनिक का इस्तिमाल हो रहा है अगर आप साफी टॉनिक का इस्तिमाल अपने एक्ने पिंपल्स ताख धबो को रिमूफ करने के लिए करना चाहते हैं और से पहले आपके मन में सवाल उ इसलिए प्रिस लाइब करना और इसे जादा जादा शेयर करना आप पहले बाइब कर आए तो चलिए फिर से अपनी टॉपिक त्यार जाते हैं ये सारी बाते तो बात में भी होती रहेंगी साफी टॉनिक आपको बता दे मेरा पर्सले एक्स्पीजिन्स किया है सबसे पहले आ आपको बता दे ये कहावत को सच करती हुई ये दवा है पीने में बहुत ही करवी दवा देखने में बड़ी गंदी है पहना काम बहुत फ़क्ता से करती है ये दवा देखने में ज़रूर कुल्री वग घ्रवी है क्योंकि इसमें नीम का चुराटे का तुलशी का बबूल का इस तरह की जड़ी भूट्यों का है अगर हमारे इंडिया में भी भहत सारे रोगों कुंक करने के लिए लाना बबको बहुत अच्छा से ख्लीन करता है तो धी जारिक यह लावा इसके अलावा भी साफी के एक नहीं बगती बहुत सारे फायदे है इतने फायदे हैं कि इस वीडियो में शायद मैं पूरे कबर भी ना कर पाऊं तो मैं केवल परची वेनिफिट्स आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूं जो बहुत ही मतब बहुत ही आम से प्रॉब्लम्स है और इन सारी प्रॉब्लम्स को साफी खत्म करते हैं सबसे पहले जालते हैं कि यह हमारे स्किन पर किस तरह से वर्क करता है साफी का इस्तिमाल सब मतब जवां आप दिखना चाहते हो तो साफी का इस्तिमाल कर सकते हो क्योंकि इसमें जो जड़ी पूटी अस्तिमाल की जाती है नीम है गुलाब है तुलसी है लाजशंदन है यह सब हमारे स्किन के बहुत ज़्यादा वैनिफिशन है आपको पता है जो पिंपल्स एक्ने व करती है तो यह हमारे खून से उन वैक्टीडियों को निकालती है क्योंकि यह हमारे खून को साफ करती है जिसके वज़े से वैक्टीडिया खत्म होने लगते है और पिंपल्स के प्रॉब्लम धीरे धीरे खत्म हो जाती है आपको बताते है एक दिने पीने से आपको नहीं ल कुछी प्रॉबलम रहतीए कैस की प्रॉबल्म रहती है पेट अच्छे से साफ नहीं होता है गंधिगी आतों में हमेशा जमी रहती है तो आप साफी का इस्तिमाल करिए साफी हमारे पूरी बॉली को आपने पिमपलों साफी खून को साफ करता है। पहले से बताने हूं साफी एक purifier की तरह work करता है ये हमारे खून को साफ करता है खून में जो गंदिकी है उसे निकालता है साफी में काली हल्दी का इस्तिमाल किया जाता है जो खून को साफ करने में बहुत ही जड़ा helpful है यह हमारे फेफलों की सूजन को भी कम करता है तो स्खून को साफ करने के लिए भी आप साफी का इस्तिमाल कर सकते हैं हेड्स के लिए भी साफी फायदे मंद है साफी में ऐसी आफसदियों का इस्तिमाल किया गया है जो डेंडर की प्रॉब्लम को कम कर सकते हैं जड़ना बहुत जड़ा जड़ना है तो बालों का जड़ना भी चर्ट्रोल होगा आपके बालों की क्रोथ भी विलेगी अगर आप साफी का सेवन करते हैं तो कुछ ऐसे आयरवेदिक जड़ी बूटिया हमारे स्रील में जाती है जो बालों के लिए फायदे मन है तो साफी का इस्तिमाल आप बालों की प्रॉब्लम को दूर करने के लिए भी कर सकते हो एक बात और बता दे साफी का अगर आप इस्तिमाल करते हो तो आपके बालों में बहुत इची शाइन भी रहती है इसका पाचवा फायदा यह कि साफी आपकी भूग को बढाता है आपका पीट अगर साफ रहेगा आप साफी का सेवन करते हो तो पीर से जुड़े सारे लोग खत्म होंगे तो फिर आपको भूख अपने आप ही लगेगी इसके अलावा जब आप बुखार से उठते हो ना तो कुछ भी खाने का नहीं करता है मुह अजीब से कड़वा कड़वा रहता है तो सा करते हैं स्टु तो दमाएं के जो एक्ट है उस ऍाप्ट को कम करने में साफी कारगार他 कि एक्ट कहने होते हैं तो हमारा पर अच्छे साफोता है और हमें भूप लग लगती है और यह साफी का गराण सेवन करेंगे तो आपकी रोग पत्रों तक छमता भी बढ़ती है तो दोस्तों यह थे साफी पीने के कुछ महत्रपूर फायदे लेकिन इसके लावा भी साफी के बहुत सारे फायदे हैं जो एक वीडियो में मैं कवर नहीं कर सकती अगर आप साफी के और फायदे जाना चाहत साफी के फायदे के बारे में अब बता दे साफी का साइड डिफ्रक्ट क्या है आपको बता दे साफी का वैसे तो कोई भी साइड डिफ्रक्ट नहीं है लेकिन हां बच्चों को साफी का सेवन करने नहीं दिया जाता है और भूके पेट कभी भी साफी का सेवन नहीं करना च क्योंकि साफीड का टेस्ट बहुत कड़वा होता है अगर आपने खाना खाया और तुरंति आपने साफीग पीले तो आपको उल्टिक भी हो सकती है तो साफीग को एसे सेवज नहीं करना कभी साफी को एकदम से स्टार्ट नहीड करना कि आज वीडियो देखा पहले साफी के बारे में थोड़ा जाने। आप चोथो डॉक्टर से भी साफी के बारे में पूच सकते हो उसके पाद के सर्हा ले सकते हो। को साफी कैसे पीनी है एक कप पानी लेराarm घुट तो जगता होगा नहीं तो आप प्लेइन वार्टन के साथ साफी सेवन कर सकते हो चांजा था चांजा एक कप पानी ले ला है उसमे एक चम मस लगबिक साफी हाट करनी है है आप dissolved पीजाना बन् clocks गण जाया कर दो सिर्वात अनल दो साफी निस मिंगृ करें लुछिता के लिगा सेवन करने से मेरे एक ने काफी दिनों तक कर गेता है लुझी हमında विडिया उनल कर kषिदी reporting कि डिम्मः记 साफी का मैंने खुद भी सेवन किया है तब ही आज का वीडियो में आप लोग के साश्कर कर रहे हो तो साफी का इस्तमाल अगर आप करना चाहते हैं तो बेश्रक करिए लिए लिए उससे पहले डॉक्टर से पूछ लीजे या फिर कहीं से भी आपको जहां से भी जहनकाने मिल आपको साफी का सेवन करना बच्चों को साफी बिल्कुल भी नहीं देनी है तो दोस्तों आई हो भी जो आज का वीडियो है यूजफूल हो यूजफूल हो तो प्रिस लाइक और शेयर करना है पहली बाच्वार पर आए तो चैनको सब्सक्राइब कर लो बगर में लगी घं सब्सक्राइब कर दोस्तों सुड़ों में तहीं मिलते हैं नेक्स फूड़ों में तब तक ले जया हैं जया भारत